दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आधार एनपीसीआई के बारे में। अगर आपके भी बैंक अकाउंट में आधार एनपीसीआई अभी तक लिंक नहीं है तो आप लोगों को जरूर ही ये लिंक कर लेना चाहिए। अब बहुत से लोगों के मन में ये सवाल आता है कि आधार एनपीसीआई और डीबीटी अलग-अलग होती है या फिर एक ही होती है। तो आपको बता दूं, आधार एनपीसीआई और डीबीटी ये दोनों एक ही होते हैं। अगर आपका bank account aadhaar npci से लिंक नहीं होता है तो जो गवर्नमेंट के द्वारा डीबीटी के माध्यम से कोई भी अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है वो आपके खाते में नहीं आ पाता है। जैसे कि बात कर लेते हैं, यहाँ पर पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पैसा हो गया, ये आपके अकाउंट में नहीं आ पाएगा। इसी के साथ स्कॉलरशिप का जो पैसा होता है ये भी डीबीटी के माध्यम से ही सेंड किया जाता है, तो ये भी आपके अकाउंट में नहीं आ पाएगा। इसी तरह से और भी सरकार की बहुत सी ऐसी योजनाएं होती हैं जिन योजनाओं का पैसा डीबीटी के माध्यम से ही सेंड किया जाता है, और जब तक आपके बैंक अकाउंट में आधार npci link नहीं होगा तब तक ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में नहीं आ पाएगा। और इसके बाद काफ़ी लोगों के मन में ये भी सवाल होते हैं कि मान लेते हैं हमारा पांच बैंकों में अकाउंट है और पांचों बैंकों में हमारा आधार कार्ड ऑलरेडी लिंक है, तो क्या हमारा npci link है या फिर इसके बावजूद भी हम लोगों को करवाना पड़ेगा। तो देखिए, आपका जो आधार होता है बैंक अकाउंट से लिंक वो अलग चीज़ होती है, आधार लिंक अलग होता है और ये जो आधार एनपीसीआई होता है ये अलग होता है। मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए आपके चार या फिर पांच बैंकों में अकाउंट है, तो पांचों बैंकों में आपका आधार npci link नहीं होगा, बल्कि सिर्फ एक ही कोई ऐसी बैंक होगी जिसमें आपका आधार npci link होगा और उसी बैंक अकाउंट में आपकी सरकारी योजनाओं का पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। आप सभी बैंकों में आधार एनपीसीआई को लिंक नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप सबसे पहले तो किस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक अकाउंट में आधार npci link है या फिर नहीं है, और इसके बाद आप लोग किस प्रकार से घर बैठे ही ऑनलाइन अपने बैंक अकाउंट में आधार एनपीसीआई को लिंक कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ बैंकें अभी ऐसी हैं जिनमें ऑनलाइन ही आप लोग आधार npci link कर सकते हैं, जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता दूंगा। और जिन बैंकों में अभी ये फैसिलिटी नहीं है उनके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से आप लोग उन बैंकों में आधार एनपीसीआई को लिंक कर सकते हैं। सो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि आप चेक किस प्रकार से कर सकते हैं ऑनलाइन ही कि आपका जो बैंक अकाउंट है वह आधार एनपीसीआई से लिंक है या फिर नहीं है। तो ये चेक करने के लिए आपको किसी भी ब्राउजर में टाइप करना है UIDAI, इतना टाइप करके सर्च करेंगे, जो भी आपके सामने फर्स्ट नंबर पर लिंक दिखाई देगा आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आप आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा आधार सर्विसेज, इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद और भी कुछ नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आधार लिंकिंग स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अब आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है बैंक सीडिंग स्टेटस, यहाँ पर एक बार क्लिक कर देना है।
और क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर को एंटर करना है। इसके बाद एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है और इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बैंक सीडिंग स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरी डिटेल आ जाएगी। आपके जिस भी बैंक अकाउंट में आधार NPCI link होगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा बैंक नेम, और बैंक नेम के जस्ट सामने ही आपको उस बैंक का नाम देखने को मिल जाएगा जो भी bank account आपके आधार एनपीसीआई से लिंक है। इसके बाद यहाँ पर बैंक सीडिंग स्टेटस, इसमें देख सकते हो एक्टिव दिखा रहा है। इसी के साथ यहाँ पर कब ये लिंक हुआ था उसकी डेट भी आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ से इस तरह से चेक कर लेना है कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI link है या फिर नहीं है, और इसके बाद ही आपको लिंक करना है। अब मैं आपको बता देता हूं कि ऑनलाइन आप लोग कौन-कौन सी बैंकों में और किस तरह से लिंक कर सकते हैं। अब आपको दोबारा से किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है। यहाँ पर मान लेते हैं आपका अगर अकाउंट पंजाब नेशनल बैंक में है तो आपको यहाँ पर टाइप करना है पीएनबी डीबीटी लिंक। जैसे ही आप इतना टाइप करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से फर्स्ट नंबर पर ही एक ऑप्शन मिल जाएगा ओटीपी बेस्ड आधार सीडिंग। इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर click here for OTP based Aadhaar seeding वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपने अकाउंट नंबर को एंटर करना है। एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी वगैरह आप लोगों को फिल करके सबमिट कर देना है। यहाँ पर टोटल थ्री स्टेप में आपका जो bank account है इसमें आधार NPCI link हो जाएगा। इसी तरह से मान लेते हैं अगर आपका जो अकाउंट है वह इंडियन बैंक में है तो आपको यहाँ पर टाइप करना है इंडियन बैंक डीबीटी लिंक। जैसे ही इतना टाइप करके सर्च करेंगे यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा ऑनलाइन आधार सीडिंग। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका जो भी इंडियन bank account नंबर है उसे यहाँ पर एंटर करेंगे, कैप्चा कोड को फिल करेंगे और टर्म्स को एक्सेप्ट करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी टोटल तीन से चार स्टेप में आपके बैंक में आधार NPCI link हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर आप लोगों का जो अकाउंट है वह यूनियन बैंक में है तो आपको यहाँ पर टाइप करना है यूनियन बैंक NPCI link और इतना जैसे ही टाइप करके सर्च करेंगे यहाँ पर आपके सामने फर्स्ट नंबर पर ही लिंक देखने को मिल जाएगा। यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिल जाएगा check your Aadhaar linked status. इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर लिख के आ जाएगा link Aadhaar number to account number. यहाँ पर आप लोगों को अपने अकाउंट नंबर को एंटर करना है, कैप्चा कोड को फिल करके सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद में आगे आप लोगों को ओटीपी वगैरह को फिल करके सबमिट कर देना है तो आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आधार NPCI link हो जाएगी।
और इसी तरह से और भी काफ़ी बैंकों में ये सर्विस अभी ऑनलाइन अवेलेबल है। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जो भी ऐसे बैंक हैं जिनमें ऑनलाइन आधार NPCI link करने की सर्विस अवेलेबल नहीं है, तो उन बैंकों में आप किस प्रकार से अपने आधार कार्ड में डीबीटी NPCI link करा सकते हैं। तो इसके लिए आपको दोबारा से फिर से किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है डीबीटी लिंक फॉर्म। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फर्स्ट नंबर पर ही आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा और इस फॉर्म को फिलअप करके आप लोगों को बैंक में जमा करना पड़ेगा। फॉर्म आप लोग देख सकते हो, कुछ इस तरह से आपको ये वाला फॉर्म दिखेगा और यहाँ पर लिखा हुआ भी है एनपीसीआई मैपिंग। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने ब्रांच वगैरह का नाम टाइप करना है, बैंक का नाम टाइप करना है। इसके बाद अकाउंट नंबर टाइप करेंगे। यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम को टाइप करना है, यानी कि जिसके भी नाम से अकाउंट है। और इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को दोबारा से अकाउंट नंबर को टाइप कर देना है। इसमें ज़्यादा कुछ आप लोगों को डिटेल को फिलअप नहीं करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह एंटर करनी है और इसके साथ में आप लोगों को अपने आधार कार्ड की एक फ़ोटो कॉपी को जरूर ही अटैच कर देना है, क्योंकि जब तक आप लोग आधार कार्ड के फ़ोटो कॉपी को अटैच नहीं करेंगे आपके अकाउंट में आधार एनपीसीआई को लिंक नहीं किया जाएगा। जैसे ही आप लोग ये सारी डिटेल इस फॉर्म में फिलअप करते हैं, इसके साथ में आधार कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी को अटैच करते हैं। अटैच करने के बाद में आप लोगों को अपने बैंक में जमा कर देना है, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है, और जमा करने के बाद में आपके bank account में आधार एनपीसीआई को लिंक कर दिया जाएगा। और दोस्तों ये जो प्रोसेस है इसमें बैंकों की सर्विस के ऊपर डिपेंड करता है। कुछ बैंकें ऐसी हैं जिनमें मात्र 24 घंटे के अंदर ही आपके bank account में एनपीसीआई को लिंक कर दिया जाता है, लेकिन कुछ बैंकें ऐसे भी हैं जिनमें 10-10, 15-15 दिन भी हो जाते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर आधार एनपीसीआई को लिंक नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को दोनों ही तरीके बता दिए हैं। जिन भी बैंकों में ऑनलाइन प्रोसेस था मैंने ऑनलाइन प्रोसेस बता दिया, और जिन भी बैंकों में जो बैंकें रह गई हैं उनमें आप लोग ऑफलाइन कुछ इस तरह से फॉर्म को फिलअप करके अपनी बैंक में जमा कर सकते हैं और इसके बाद आपके bank account में आधार एनपीसीआई को लिंक कर दिया जाएगा।